नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं और जिस वीडियो पर मैं रिएक्शन करने जा रहा हूं वो वीडियो है सना अमजद का और इसका टाइटल है Iran says powerful India can stand stand against West, offer to more fuel to India. तो चलिए भाई, ईरान तो एक इस्लामिक कंट्री है और जाहिर सी बात है कि उसके इंडिया से रिलेशन बड़े अच्छे हैं और पाकिस्तान से थोड़े खट्टे हैं मुस्लिम ब्रदरहुड होने के बावजूद। तो इस पर पाकिस्तान की जनता जो है वो क्या कह रही है, आइए देखते हैं।
ईरान के सफ़ीर ने इंडिया की तारीफ़ करते हुए कहा है कि इंडिया यूक्रेन और रशिया की वॉर के बाद इतना मजबूत हो चुका है कि मगरबी ताकतों का उस पर कोई भी कंट्रोल नहीं है, मगरबी ताकतें उसको झुका नहीं सकती। क्या कहेंगे आप, एक ईरान के सफ़ीर ने ये स्टेटमेंट दी है?
आप सबसे पहले तो ग्राउंड रियलिटीज़ ऊपर बैठ के चेक करें ना कि आपके कौन स्टेटमेंट दे रहा है। इंडिया का अगर प्राइम मिनिस्टर दे रहा है, if you are going to compare it with Pakistan, तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है इकोनॉमी के अंदर। इंडिया की जो इस वक्त रिजर्व के अंदर पड़ी है वो साढ़े पाँच सौ बिलियन पड़ी है, आगे पाकिस्तान के पास छः सौ छः बिलियन भी नहीं पड़ा हुआ रिजर्व के अंदर। उसके बाद then you talking about oil and reforms के वो अमेरिका उसको अगर मना भी करे कि वो रशिया से ना ख़रीदे, इवन दो वो अमेरिका को बैक करके रशिया के साथ ख़रीद रहा है, उसके बावजूद अमेरिका और इंडिया के ताल्लुकात उसी तरह चल रहे हैं। अगर हम इसको कंपेयर करें पाकिस्तान के साथ यहाँ पे ग्राउंड रियलिटीज़ खड़े होके, और पाकिस्तान अगर ये बैकआउट करता है वहाँ से, तो पाकिस्तान के ऊपर ऑलरेडी इंटरनेशनली इतना प्रेशर आ चुका है कि मज़ीद उसको पाकिस्तान रीपे बैक कर नहीं सकता। विद द फैक्ट इंडिया इस वक्त सिर्फ रशिया से नहीं ख़रीद रहा था, इंडिया इस वक्त रशिया से भी ख़रीद रहा है, ईरान से भी ख़रीद रहा है, सऊदी अरब से भी ख़रीद रहा है और अमेरिका से भी ख़रीद रहा है।
आपको पता है ईरान ने भी उनको ऑफ़र कर दी है, उन्होंने कहा है आप हमसे तेल ख़रीदें क्योंकि आप पर मगरबी ताकतों का कोई असर नहीं होता, तो आप किसी के दबाव में नहीं आ सकते, तो आप हमसे भी तेल ख़रीदें। ऑलरेडी वो रशिया से जो है रिकॉर्ड तोड़ तेल ख़रीद चुके हैं और अब ईरान ने भी उनको ऑफ़र कर दी है।
आप ये देखें कि इंडिया से
वैसे मैं बता दूं कि ईरान से हम तो पहले भी तेल खरीद रहे थे, तेल खरीद रहे हैं और आगे भी तेल खरीदते रहेंगे। आप लोगों को शायद याद नहीं है कि बड़ा प्रेशर पड़ा था ईरान पर जब सैंक्शन लगा था अमेरिका का भी, तब भी उसने कहा था कि भाई तेल मत खरीदिए, लेकिन तब भी इंडिया ने कहा कि जो हमारे लिए फायदेमंद होगा हम करेंगे। और तब मजबूरन अमेरिका को कहना पड़ा कि जी इंडिया सहित चार पाँच छः सात कंट्रीज ऐसी हैं जिनको हम छूट देते हैं कि आप ईरान के साथ तेल खरीद लो। तो हम ईरान से तेल अभी नहीं खरीद रहे हैं, हम ईरान से पहले भी तेल खरीदते रहे हैं।
सबसे पहले किसका लाया था? अमेरिका। अमेरिका कौन है? सुपर पावर है, ठीक है। अगर वो उसको पे बैक करके और अमेरिका की सैंक्शंस लगी हुई हैं ऑलरेडी ईरान के ऊपर, उसके बावजूद अगर ईरान के सफ़ीर ये बात कर रहे हैं तो वो एक सफ़ीर है, वो कोई आम बंदा नहीं है। और वो अगर इंडिया से बात करे कि हमें ऑयल चाहिए, अगर आपको ऑयल चाहिए तो आप हमसे ले लें, अगर इंडिया उनसे परचेज़ करता है तो क्या आपको ये लगता है कि अमेरिका को नहीं खबर होगी इस चीज़ की?
डेफिनेटली।
उसके बावजूद वो इंडिया के ऊपर प्रेशराइज नहीं कर सकते, इंडिया को नहीं रोक सकते।
विद द फैक्ट अगर ये पाकिस्तान यहाँ पे हो, पाकिस्तान को ईरान ऑफर करे, पाकिस्तान के ऊपर ऑलरेडी आईएमएफ इतना कुछ यहाँ पे करे, पाकिस्तान को जो एड अभी मिल रही है वो भी नहीं मिलेगी। तो ये बेसिकली बात होती है, बूस्टअप होता है आपकी इकोनॉमी के अंदर। आपके पास आपकी इकोनॉमी के पास कुछ पड़ा हुआ नहीं है, आपकी अपनी साख्त कुछ है नहीं, और आप हमें ये बात करें हम यहाँ पे बैठ के कि ईरान क्यों इंडिया से करें। सर सिस्टर, मुल्क ने चलना है, इंडिया ने भी चलना है, ईरान ने भी चलना है, रशिया ने भी चलना है, उन्होंने ये चीज़ों को यूटिलाइज़ करना है। वो इस इसके ऊपर कर सकते हैं क्योंकि उनके पास रिजर्व्स पड़े हुए हैं। उनके इंडिया से, इंडिया की एशिया के पास से इकोनॉमी बूस्ट होती है, आगे पूरा सेंट्रल एशिया इंडिया रन करता है। आगे पाकिस्तान के पास क्या है? हाँ, इंडिया के साथ कंपेयर कर रहे हैं ना, आपके पास कुछ पड़ा नहीं है। आप पेट्रोटिक होके ठीक है चीज़ों को लेके चलते हैं, वो हम हो जाते हैं क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, हमें होना बनता है और हम करेंगे। लेकिन ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ अगर आप उसके ऊपर आके देखें, चीज़ों के ऊपर आके सर्च आउट करें कि क्यों इंडिया इतना आंखें दिखा रहा है अमेरिका को भी विद द फैक्ट, तो आपको सारी डिटेल्स सामने पता चल जाएंगी।
सर, कुछ पाकिस्तानी अक्सर ये सवाल खड़ा करते हैं कि ईरान एक
बिल्कुल, ये भाई साहब ने जो बात कही बिल्कुल सही है। देखिए, अगर आप कमज़ोर हैं, अगर आप में आपके जो रीढ़ की हड्डी है उसमें ताकत नहीं है, तो आपकी हालत पाकिस्तान की तरह हो जाती है। आप हर देश उस पावरफुल देश के आगे झुक जाते हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे चाइना हो, चाहे टर्की हो, चाहे सऊदीया हो, जहां से आपको कुछ मिलने की उम्मीद होती है। इंडिया की रीढ़ की हड्डी बहुत ज़्यादा मजबूत है। इंडिया ने कभी अपने आप को झुकाया नहीं। इंडिया ने आंखों में आंखें डालकर कहा कि जी रशिया और आपके बीच लड़ाई होगी, हम तो वो करेंगे जो हमारे देश के लोगों के लिए फायदेमंद होगा। उसने कहा कि ईरान पर आपने सैंक्शन लगाए, हम तो ईरान से तेल खरीदेंगे क्योंकि ये हमारे देश के लिए फायदेमंद है। और जाहिर सी बात है कि इंडिया ने अपनी बात मजबूती से रखी है। हमें पता है कि उसके खिलाफ बहुत सारा बातें उठाई जाएंगी। ऐसा नहीं है कि अमेरिका की तरफ से भी चीज़ें नहीं की जा रही हैं हमें दबाने के लिए, करने के लिए, बहुत कुछ किया जा रहा है, लेकिन उन सबके बावजूद भी हम झुके नहीं। तो इससे पता चलता है कि कौन सी कौम बहादुर है और कौन सी कौम बुज़दिल है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन बुज़दिल है और कौन बहादुर है।
ईरान एक मुस्लिम कंट्री होकर इंडिया को इस तरह की ऑफर कैसे कर सकता है? ईरान को, इराक को, पाकिस्तान को सपोर्ट करना चाहिए, ना कि इंडिया की तरफ उनका झुकाव होना चाहिए।
You cannot compare Pakistan with India on the ground realities. Either it's going to be on the economics, either it's going to be on the uh, trades, either it's going to be on the grounds of the state. जो भी आपके यहाँ पे हालात चल रहे हैं, आप इंडिया के साथ लॉन्ग रन के अंदर भी, मैं छोटी एक बात करता हूँ, अगले पंद्रह साल के अंदर भी आप इंडिया के साथ मुकाबला नहीं कर सकते। आपके पास बीस दिन का तेल पड़ा है, बीस दिन का, इंडिया के पास अगले तीन साल का तेल पड़ा है।
सर, हम आज तक रशिया से ऑयल नहीं ख़रीद पाए और इंडिया कहाँ कहाँ से जो है वो ख़ाम तेल ख़रीद रहा है। इवन कि आपको पता है कि यूक्रेन और रशिया की वॉर के बाद अमेरिका ने स्ट्रेट फॉरवर्ड मना किया इंडिया को कि आपने रशिया से तेल नहीं ख़रीदना, लेकिन उन्होंने वहाँ बैठे हुए उनके मुंह पर कहा कि भाई हम वही करेंगे जो हमारे लोगों के लिए और हमारे मुल्क के लिए बेहतर है, आप कौन होते हैं हमें रोकने वाले। और हम आज तक जो है वो अमेरिका के परमिशन के बगैर कुछ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हमने कर्ज़े लेने होते हैं और फिर हम कहते हैं कि जी हमारा मुल्क तरक्की नहीं कर रहा। मुझे बताएं, एक ग़ुलाम मुल्क कैसे तरक्की कर सकता है?
एग्जैक्टली, आपने अपने सवाल के अंदर ही आपने आंसर दे दिया। हम एक ग़ुलाम नहीं है, ठीक है, लेकिन हम we are acting as slaves right now, ठीक है, हम नहीं हैं।
बिल्कुल।
जब हमें इस चीज़ का एहसास हो जाएगा कि हम किसी के बाउंड नहीं हैं, तो हम तेल क्या, हम साइड ट्रेड भी शुरू कर देंगे। पाकिस्तान के
कर्ज़ा लेना और कर्ज़े के साथ इस मुल्क को चलाना, क्या यही हल है? पाकिस्तान को क्राइसिस से निकालने के लिए पचहत्तर साल हो गए हैं पाकिस्तान को बने हुए, इंडिया को भी इतना टाइम हो गया। इंडिया आज तक मेरा ख्याल है कोई एक या दो दफ़ा आईएमएफ के पास गया, अदरवाइज़ मैंने कभी नहीं सुना कि इंडिया कभी आईएमएफ के पास गया हो। तो हम अपने मुल्क को बेहतरी के लिए लाने के लिए मेरा ख्याल है हमारे लोगों को खुद से मेहनत करनी पड़ेगी, कर्ज़े लेकर मुल्क नहीं चलने वाला।
राइट now sister, इस वक्त जो हालात है, इस वक्त सीधी सी एक बात है, कर्ज़ों से ही चलेगा आपका मुँह। आप कर्ज़े लेंगे, अपनी इकोनॉमी स्टार्ट करेंगे, आपकी इकोनॉमी एक दफ़ा स्मूथ लाइन के ऊपर आ जाएगी, उसके बाद आप ना लें। क्योंकि अगर मैं अब यहाँ पे बात करूँ तो हम कर्ज़े ना लें, तो अगर आप कर्ज़े नहीं लेंगे तो आपको कर्ज़े देने के लिए इवन आपके मुस्लिम स्टेट्स आपको देने के लिए तैयार नहीं है। आपकी आईएमएफ की पहली शर्त थी कि अगर वो भी तीन अरब तब देंगे जब आपका सऊदी अरब, आपका यूएई जब पाकिस्तान को कर्ज़े देगा, जब वो कर्ज़े देगा तब जाके हम आईएमएफ की जो शर्तें हैं वो आईएमएफ हमें तब जाके अपना वो बजट रिलीज़ करेगा वहाँ से, जो भी उसने हमें फ़ंड देना है। जब हमें हमारे अपनी मुस्लिम स्टेट ही देने के लिए तैयार नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है, जब आईएमएफ है, इंडिया क्या करता है?
भाई। और उन मुस्लिम कंट्रीज ने भी ये कहा है कि जब ये बात गई तो उन्होंने कहा कि जी पहले आप आईएमएफ से डील कर लो फिर हम पैसे देंगे, वो चाहे सऊदी अरब हो चाहे आईएमएफ हो कोई भी हो। तो वो कह रहे हैं कि आप आईएमएफ से डील करो तब देंगे, आईएमएफ की शर्तें मान लो तब हम दे देंगे, हम भी पैसे दे देंगे। तो बेसिकली खेल रहे हैं सब पाकिस्तान के साथ, और पाकिस्तान को अभी भी समझ में नहीं आ रहा है कि वो खिलौना बना हुआ है।
इंडिया आप खुद ही कह रही है ना कि आईएमएफ के पास एक दो दफ़ा गया, क्यों गया? वैसे तो नहीं जाता ना, ऑब्वियस सी बात है, उसको ज़रूरत नहीं है।
स्टार्ट में गया,
गया स्टार्ट में गया, अब जाता है, उसकी फेट देख रही हैं आप क्या है, क्यों है?
नहीं, क्योंकि उन्होंने मेड इन इंडिया को सपोर्ट किया है, बूस्ट किया है। आज देखिए पूरी दुनिया में made in India product use की जाती है, मैंने कि आईफोन के ऊपर भी अब मेड इन इंडिया लिखा आएगा, क्योंकि आईफोन मैन्युफैक्चर हो रहा है इंडिया के अंदर, चाइना को छोड़ के।
सिस्टर, जब तक एक छोटी सी बात करूंगा, जब तक आपके अंदर इंसानियत और मुहिब्बत वतनी दिल से नहीं आएगी ना, तब तक कुछ भी नहीं होएगा। ये दिखावा, ये शिखावा, ये सब कुछ चलता रहता है। यहाँ पे बैठ के जब तक आपको एक भूखे का, आप यहाँ पे प्लेटें भर के खाना खा लें और दूसरे बंदे का एहसास आपको नहीं होगा ना, अनलेस और अंटिल वो एहसास आपके पास है कि you gonna switch to the cameras, ये कोई एहसास नहीं होता। इंडिया के अंदर हमसे ज़्यादा एहसास है। पाकिस्तान के पास इस वक्त भी, मैं ऑन कैमरा ये चीज़ कह रहा हूँ, इस वक्त भी इतना पैसा हम पाकिस्तानियों के पास पड़ा हुआ है कि हमें किसी से कर्जा लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक चीज़ की कमी है और वो है एहसास। जिस दिन हमें एहसास आ जाएगा, हमें आईएमएफ के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
सर, आज हम जिस मुद्दे पे बात कर रहे हैं वो ये है कि ईरानी सफ़ीर ने हिंदुस्तान की तारीफ़ करते हुए कहा है कि इंडिया इतना स्ट्रॉन्ग हो चुका है कि वो मगरबी ताकतों के ख़िलाफ़ खड़ा हो सके। क्या कहेंगे आप ईरानी सफ़ीर की स्टेटमेंट पर?
जी अस्सलाम वालेकुम। इसमें कोई शक नहीं है कि इंडिया इतना स्ट्रॉन्ग हो चुका है। पिछले कुछ माह में इंडिया ने यूके की इकोनॉमी को क्रॉस कर लिया और वो दुनिया की तीसरी बड़ी इकोनॉमी बन चुका है इस, इस दफ़ा। उनकी अपनी प्रोडक्शन है, हर चीज़ की गाड़ियाँ वो बना रहे हैं, बाइक्स वो बना रहे हैं, हर तरह की मशीनरी वो तैयार कर रहे हैं, जबकि हमारे यहाँ पे एक सुई भी तैयार नहीं होती, हम हर चीज़ इंपोर्ट करते हैं। तो हम हरा के मुकाबला करना चाहते हैं इंडिया से और हम उसके लिए वर्क नहीं कर रहे। हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, हम अपने अपनी मर्ज़ी से अपने फैसले नहीं ले सकते। हमें इस पर कोशिश करने की बहुत ज़रूरत है।
सर आप क्या कहेंगे, हमारे हमसाए ममालिक इस्लामिक कंट्री जो है वो इंडिया की तारीफ़ कर रहे हैं, कह रहे हैं कि इंडिया इतना मजबूत हो चुका है कि मगरबी ताकतों के ख़िलाफ़ खड़ा हो सके। आपको शायद याद होगा कि यूक्रेन और रशिया की वॉर के बाद इंडिया को मना किया गया कि आपने रशिया से तेल नहीं ख़रीदना, लेकिन वो अमेरिका के ख़िलाफ़ किया और उन्होंने रशिया से जो है वो रिकॉर्ड तोड़ खाम तेल ख़रीदा।
मैं बी एम पाकिस्तानी और बीइंग ए मुस्लिम मैं इस चीज़ को कंडेम करता हूँ।
अच्छा।
क्योंकि उन्होंने जो हम मुसलमान हैं, उन्हों उनको मुसलमान मुल्क ममालिक को सपोर्ट करना चाहिए।
अच्छा।
और उनकी ये स्टेटमेंट सही नहीं है। हम बीइंग अ मुसलमान, हमें मुसलमान कंट्रीज़ को इकट्ठा होना चाहिए, उनको किसी इस्लामी मुल्क की तारीफ़ करनी चाहिए थी।
अच्छा।
और उन ये जो है ना बहुत गलत किया उन्होंने और इसको हम जो है ना बिल्कुल कंडेम करते हैं।
सर इसमें गलत
आपके कंडेम करने से क्या होता है सर? और वो बेवकूफ बैठे हैं, वो आपके हिसाब से चलेंगे, जो आप कहेंगे वो मानेंगे। क्यों भाई, आप कहीं के खलीफा बन बैठे हैं? ईरान के मन में जो आएगा वो करेगा, उसको पाकिस्तान से पूछ कर कोई फैसला लेने या कोई बयान देने की जरूरत नहीं है। और ये इस्लामिक इस्लामिक क्या होता है? सबके अपने देश हैं भाई। ऐसे में सारी कंट्रीज मर्ज कर दो, एक देश बना दो, उम्मत खलीफा जो भी है व्हाटएवर बना दो एक, तब तो नहीं बनाएंगे आप। <laughs> फिर अय्याशियां कहां से चलेंगी? ये जो आप झूठ के बुलबुले में हो ना कि सारे इस्लामिक देश एक हैं, अजी घंटा एक है। कोई अपना देश अपने देश का फायदा ही सोचेगा, जो भी सोचेगा, आपकी तरह नहीं है वो। ईरान अपना फायदा सोचेगा, अपना नफा नुकसान सोचेगा, उस हिसाब से अपने रिलेशन बनाएगा, उस हिसाब से अपना बिजनेस करेगा, उस हिसाब से किसी की तारीफ करेगा। अब आपको पिन चुभ रही है, आपको मिर्ची लग रही है कि जी इसने हिंदुस्तान की कैसे तारीफ कर दी, इसने भारत की तारीफ कर दी, ओहो ये तो नॉन मुस्लिम कंट्री है और ये और इसकी कैसे तारीफ कर दी। अरे जाओ बे।
गलत क्या है?
गलत ये है कि हम एक मुसलमान मुल्क मुल्क होने के नाते हम सिर्फ मुसलमानों को सपोर्ट करनी चाहिए, मुसलमान मुल्कों को।
सर हमें तो इस वक्त कोई मुल्क सपोर्ट नहीं कर रहा, सॉरी टू से, लेकिन तमाम इस्लामिक कंट्री के ताल्लुकात इंडिया के साथ बेहतरीन है। ईरान हो जाए, इराक हो जाए, सऊदी अरब हो जाए, दुबई हो जाए, सबका झुकाव इस वक्त इंडिया की तरफ है। हमें तो कोई मुंह भी नहीं लगा रहा।
नहीं, इंडिया की तरफ सिर्फ अमेरिका का झुकाव है, अमेरिका उनके साथ है, लेकिन हम हमें इस्लामी मुल्कों को साथ लेके चलना चाहिए।
सर अभी बात हम कर रहे हैं ईरान, एक इस्लामिक कंट्री होने के बावजूद उन्होंने इंडिया को ऑफर कर दिया कि आप हमसे तेल ख़रीदें, जबकि पाकिस्तान के साथ उनके इस तरह के कोई ताल्लुकात नहीं है।
पाकिस्तान के ईरान के साथ कुछ ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, इसी वजह से वो पाकिस्तान को ना ज़्यादा वो सपोर्ट भी नहीं करते। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान सारे इस्लामी मुल्क है ना, सबको आपस में कंबाइन करके पाकिस्तान की तरक्की के लिए सोचना चाहिए।
सर यही बात तो मैं कह रही हूँ कि हम हमारे में ऐसी क्या गलतियाँ, ऐसी क्या खामियाँ हैं कि इस्लामिक कंट्रीज़ हमें सपोर्ट करने के बजाय उनका झुकाव इंडिया की तरफ है। उन्होंने इंडिया के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं लेकिन पाकिस्तान के साथ नहीं है। अब आप बांग्लादेश को देख लें, अफ़गानिस्तान को देख लें, आप अपने साथ ईरान को देख लें, इराक को देख लें, सऊदीया को देख लें, कोई एक ऐसा मुल्क इस्लामी बता दें जिससे इंडिया के साथ ताल्लुकात अच्छे ना हो।
वो ये है कि एक तो उनका आईटी सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, उसकी वजह से वो तकरीबन आगे जा रहे हैं हमसे। बाकी हमारे सियासतदानों की लड़ाइयाँ ही नहीं ख़त्म होती हैं आपस में, इस वजह से लोग जो है ना वो डाइवर्ट, जो मुल्क भी हैं वो डाइवर्ट हो रहे हैं हमसे कि इन, इनकी आपस की अंदरूनी लड़ाइयाँ नहीं ख़त्म होती। और दूसरी बात है ये कि सियासी पार्टियों की ये लड़ाइयाँ हैं, जैसे हम रूस के पास गए थे, इमरान खान गया रूस के पास और शहबाज शरीफ ने कहा कि ये नहीं, हमने नहीं करना, ये इमरान खान गया है। तो ये हमारा सियासी कल्चर जो है ना, ये मुल्क को पीछे लेके जा रहा है, जो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें एक पाकिस्तानी होके एक दूसरे की तरक्की के लिए काम करना चाहिए।
इंडिया को मगरबी ताकतें ना सपोर्ट करती हैं ज़्यादा, बल्कि जबकि पाकिस्तान को नहीं करती।
अच्छा,
पाकिस्तान से सब मुफाद ले लेते हैं लेकिन पाकिस्तान की सपोर्ट नहीं करती।
किसने पाकिस्तान से क्या मफाद लिया?
अमेरिका ही सबसे ज़्यादा मुफाद लेता है अपने अपने मकसद।
लेकिन हम बदले में पैसे भी तो लेते हैं ना।
पैसे पैसे तो हमारे लेना मजबूरी है ना, पैसों के बगैर तो पैसों के बगैर पैसों के बगैर तो नहीं ना चल रहा सिस्टम, सारी पैसों की।
तो सर इसीलिए तो हम नीचे लगे हुए हैं, इसीलिए तो वो हमसे फ़ायदा उठाते हैं।
नहीं, मैम सॉरी टू से, आप ईरान को सपोर्ट कर रही हैं या इंडिया को?
सर मैं ना ईरान को सपोर्ट कर रही हूँ, ना मैं इंडिया को सपोर्ट कर रही हूँ, मैं हकीकत पर मबनी बात कर रही हूँ। आप मुझे बताएं मैंने गलत बात क्या की है?
गलत आपने नहीं की, ये तो शुरू से ही ले रहे हैं हम, जब से पैदा हुए ये ये यही बात चल रही है कि
क्या हम आईएमएफ से कर्जा नहीं लेते? इसीलिए हम अमेरिका के दबाव में रहते हैं, उनकी हर बात मानते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है जी।
तो इसमें गलत क्या बोला मैंने?
गलत
नहीं, गलत नहीं बोला आपने, ये है कि आप इंडिया की तरफ ज़्यादा लेके जा रही हैं हमें कि इंडिया की बात करें।
सर मैं तो एक ख़बर के ऊपर आपसे बात कर रही हूँ कि हमारे, मेरी बात सुने, हमारा हमसाया मुल्क इस्लामिक कंट्री ईरान, उनके सफ़ीर उठ के ये कह रहे हैं कि
नहीं, हमने अपना तजज़िया दे दिया है।
ईरान से ज़्यादा हमारे पास ना तुर्की है, अपना चाइना है, तो मलेशिया वगैरह ना सबसे इन इनसे ज़्यादा हमें तआवुन मिल सकता है।
अच्छा सर तुर्की ने तो हमारे प्राइम मिनिस्टर को आने से मना कर दिया।
इनके ईरान के मुकाबले वो तो उनके हालात ही ऐसे जा रहे थे, अपना उनके हालात की वजह से उन्होंने किया, लेकिन नहीं किया। लेकिन तुर्की ने सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया पाकिस्तान को।
डेफिनेटली तुर्की ने पाकिस्तान को बहुत सपोर्ट किया, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन बदले में हमने तुर्की का उस तरह साथ नहीं दिया जिस तरह हमें देना चाहिए।
नहीं दिया है, हमारे पास जितनी सकत है हमने भी साथ दिया है, ये कोई बात नहीं कि हमने साथ नहीं दिया।
ठीक है,
जितनी हमारे पास सकत है हमने उतनी उससे भी ज़्यादा साथ दिया है।
ठीक हो। अच्छा मुझे ये बताएं कि हम किस तरह से अपने मुल्क को बाकी कंट्रियों के साथ उनके ताल्लुकात बेहतर कर सकते हैं, जिस तरह इंडिया कर रहा है। बाकी कंट्रीज़ आपस में जी ट्वेंटी की मीटिंग्स इंडिया में होस्ट कर रही हैं, पाकिस्तान उसका मेंबर ही नहीं है।
इंडिया अपनी ताकत के बलबूते पे कर रहा है, बाकी कोई बात नहीं ऐसी। हमारी खारजा पॉलिसी इतनी नाकाम ही है, बल्कि वो ना होने के बराबर ही है। अब तो गवर्नमेंट चल ही नहीं रही। ये जो मुल्क की हालात हैं इतनी, ये हड़तालों की वजह से, ये अपना स्ट्राइक की वजह से मुल्क में ना ये अफरा तफरी फैली हुई है, ये हालात इतने ख़राब हुए, वरना कि ये पहले से नहीं, इमरान खान की भी हुकूमत सही चली गई है, लेकिन ये जब से ये इसको हुकूमत से उतारा गया है, इसने जानबूझ के हालात ज़्यादा ख़राब किए हैं।
आपका नाम?
मोहम्मद उस्मान।
उस्मान, आपको पता है कि ईरान ने इंडिया की तारीफ़ करते हुए कहा है कि इंडिया उभरती हुई ताकत के तौर पर इस वक्त पूरी दुनिया में जाना जा रहा है और इंडिया इतना मजबूत हो चुका है कि वो मगरबी ताकतों के सामने खड़ा हो सकता है, और ऐसा कहना है ईरानी सफ़ीर इराज इलाही का। क्या कहेंगे आप उनकी स्टेटमेंट पर?
मैं ये कहूँगा कि इंडिया ने जिस तरह अपने आप को मईशत के अंदर एक ताकत के तौर पे साबित किया है और उनकी जो माशी पॉलिसियाँ हैं और उनके जो भी इस तरह के प्लान है वो यकीनन उन्हीं के हक़ में जा रहे हैं। जब वो अपने आप को मईशत के तौर पे या माशी तौर पे एक मज़बूत रियासत ज़ाहिर करेंगे, दुनिया के सामने दिखाएंगे, तो यकीनन मुल्क जो है उनको ऑफ़र भी करेंगे और उनको ऐसी ताकत बनाने में उनकी मदद भी करेंगे। इसके बरक्स जो है वो पाकिस्तान एक एटमी ताकत ज़रूर है, लेकिन इसके जितने भी माशी प्लान हैं या जो भी मईशत का निज़ाम है वो बुरी तरह मुतासर हो चुका है। अगर हम इसी निज़ाम पे रहे तो हम किसी भी अपने इस्लामी मुल्क से अपनी हिमायत की जो है वो उम्मीद नहीं रख सकते।
अभी पाकिस्तान के जो हालात चल रहे हैं, एज अ पाकिस्तानी मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि कितने इस्लामिक कंट्रीज़ हमें सपोर्ट कर रहे हैं या उनका झुकाव पाकिस्तान के साथ है, उनकी हमदर्दी पाकिस्तान के साथ है?
मेरे ख़्याल में इस वक्त जो है वो सिर्फ़ इस्लामी लिहाज से, इसलिए कि हम सिर्फ मुसलमान हैं, सिर्फ सऊदीया और तुर्की जो है वो किसी न किसी तरह हमारी सिर्फ हिमायत वो भी बयान के तौर पे करते हैं, वरना अब जिस स्टेज पे हम खड़े हैं तो हम अकेले ही हैं। उसकी वजह यह है कि जब हम ख़ुद अपने अंदरूनी जो अपनी सियासी जमातें हैं वो आपस में मुल्की मईशत पर समझौता करने के लिए, मुत्तहिद होने के लिए राज़ी नहीं है, तो हम बाहर से किसी भी, चाहे वो इस्लामी मुल्क हो या कोई भी यूरोपियन कंट्री हो, हम उससे जो है इसकी तवक्को नहीं कर सकते।
सर, आप देखें, ईरानी सफ़ीर ने इंडिया को ऑफ़र कर दी है कि आप हमसे तेल ख़रीदें। ऑलरेडी इंडिया जो है वो अमेरिका के मना करने के बावजूद रशिया से उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में ख़ाम तेल ख़रीदा, इतना तेल ख़रीदा, इतना तेल ख़रीदा कि इंडिया का चौथा ट्रेडिंग पार्टनर बन गया रशिया, और अब ईरान ने भी उनको ऑफ़र कर दिया कि आप हमसे तेल ख़रीदें। क्या कहेंगे?
मैं ये कहूँगा कि अगर इंडिया ये उनसे ख़रीदता है तो यकीनन वो माशी तौर पे जो है वो बहुत आगे चला जाएगा। और हमारी जो सूरत हाल है, हम जिन मुल्कों से ले रहे हैं पेट्रोल डीज़ल, वो हमें देने के लिए तैयार नहीं है क्योंकि हमारा ख़जाना जो है वो खाली है। अगर इंडिया ये डील उनसे करता है तो हम माशी तौर पे पहले ही कमज़ोर हैं, तो इंडिया के माशी तौर पे मज़बूत होने से वो हमारा चूँकि दुश्मन भी है, हरीफ़ी तौर पे हम उसके मुखालिफ भी हैं, तो हम जो है तकरीबन मेरे ख़्याल में इंडिया से काफ़ी जब नीचे जाएंगे तो हम तबाही की तरफ ही बढ़ेंगे।
चलिए दोस्तों, वीडियो कहीं रोक देते हैं, करीब करीब बातें हो गई हैं और जो मोटा मोटी बात समझ में आई वो ये आई है कि भाई पाकिस्तान के लोगों को इस बात का बड़ा दुख है कि भाई इस्लामिक जो कंट्रीज़ हैं वो पाकिस्तान को अडॉप्ट नहीं कर ले रही हैं कि वो पाकिस्तान का ख्याल रखें, वो पाकिस्तान की हर डिमांड पूरी करें, क्योंकि वो इस्लामिक कंट्री हैं और वो इस्लाम के सबसे बड़े झंडा बरदार हैं, क्योंकि वो कलमे की बुनियाद पर पाकिस्तान की नींव रखी गई थी, इसलिए कर दें। पाकिस्तान को ये बात समझ में नहीं आ रही है कि दुनिया बदल गई है, आपकी सोच के हिसाब से दुनिया नहीं चलती है। आप जो कहेंगे वही नहीं होगा, आप जो कहेंगे वही सही नहीं माना जाएगा। ईरान अपना फ़ायदा देखेगा, सऊदी अरबिया अपना फ़ायदा देखेगा, यूएई अपना फ़ायदा देखेगा। उनको जो चीज़ अच्छी लगेगी वो ये करेंगे। वो आपके गुलाम तो नहीं है, या आप उनके गुलाम तो नहीं है? नहीं सॉरी, आप तो उनके गुलाम ही हैं, क्योंकि आप उनके पैसों पर पलते हैं, उनसे पैसे मिलने पर ही आपके देश में काम होता है, आपकी सरकार को पैसे मिलते हैं, आपकी सरकार जो है वो खर्च करती है। सऊदीया से मिलते हैं, यूएई से मिलते हैं, चाइना से मिलते हैं, यही सब तो दे रहे हैं पैसे, और कौन दे रहा है? नहीं तो आप बता दीजिए आप अपनी कमाई कहाँ कर रहे हैं, किस सेक्टर में कर रहे हैं कमाई भाई? और आपने कही कि जी उनको हमें पैम्पर करना चाहिए, हमें हमारा ख्याल रखना चाहिए, क्यों रखना चाहिए? आप हैं कौन? आपकी औकात क्या है? औकात इसलिए कही है, आपकी औकात होती कि जी हम टेक्सटाइल मार्केट में हमसे बड़ा मार्केट किसी का नहीं, ये औकात होती है आपकी। आप कहते हैं कि स्पोर्ट्स गुड में हमसे बड़ा कोई मार्केट किसके पास नहीं है, हम जो दे सकते हैं वो कोई नहीं दे सकता, तब आपकी औकात होती। आप कहते हैं कि जी आईटी में हम जो दे सकते हैं वो दुनिया में कोई नहीं दे सकता, तब आपकी औकात होती। आप ये कहते हैं कि हम जो अनाज उगा रहे हैं उससे ज्यादा अनाज दुनिया में कोई उगा के दिखाए, हम आपको अनाज प्रोवाइड कराएंगे, तब औकात होती है आपकी। कहां है औकात आपकी? जीरो है, जीरो, अंडा। खैर जीरो भी इंडिया ने इन्वेंट किया था। तो ये तो हालत है आपकी। और इसके बाद आप ये चाहते हैं कि आप कुछ मत करिए, आप बस अय्याशी कीजिए और आपकी अय्याशी के लिए सारे लोग जो मुस्लिम देश हैं वो आपको पैसे देते रहे। कोई बात नहीं बेटा, जुए में उड़ा दिया, कोई बात नहीं, ये ले एक हजार डॉलर मेरी तरफ से ले। ये चाहते हैं आप। ऐसे दुनिया नहीं चलती है सर, ऐसे दुनिया नहीं चलती है। और इसमें इस्लामिक की बात कहां से लेकर आ गए वो? ईरान इंडिपेंडेंट कंट्री है, आप इंडिपेंडेंट कंट्री हैं, सऊदी अरब इंडिपेंडेंट कंट्री है। उनको जो चीज अच्छी लगेगी, उनको जो जिस चीज से समझ में आएगा कि ये हमारे लिए फायदेमंद है, ये हमारे लोगों के लिए फायदेमंद है, वो ये काम करेंगे। वो आपके डिक्टेशन पे क्यों चलेंगे? आप उन्हें क्यों डिक्टेट करोगे और किस हैसियत से करोगे आप डिक्टेट उन्हें? ये बात आप लोगों को समझ में नहीं आ रही।
और रही बात इंडिया की, तो इंडिया हर वो काम करेगा और वो हर काम कर रहा है जिससे यहाँ के लोगों का फायदा हो। हमारा, हम जानते हैं कि हमारे खिलाफ कई सारी साजिशें रची जा रही हैं। अभी देखा मैंने यूके में फ्रस्ट्रेशन में, क्योंकि अमृतपाल सिंह की हमने इधर लगा रखी है, फ्रस्ट्रेशन वहां पे कुछ पहुंच गए और वो हमारे कॉन्सुलेट का झंडा उतारा, ये किया वो किया। उन सबका भी उन सबका भी उपाय होना है। ये इतनी आसानी से छोड़ा नहीं जाएगा और जो भी इसके पीछे हैं उनको भी निपटा जाएगा। तो हमारे पास हम सक्षम हैं, हम जानते हैं कि हमारे खिलाफ कई गुट काम कर रहे हैं क्योंकि वो हमसे जलते हैं, वो हमारी तरक्की से जल रहे हैं, लेकिन हम अपनी तरक्की भी करेंगे और इन जलने वालों की आंखों को फोड़ भी देंगे। अब देखिएगा, और वो काम हो रहा है, इसका एहसास पाकिस्तान को भी हो रहा है। तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।